वर्तमाल समय में गरिब कन्याओं की कम खर्च में आसानी से शादी हो सके और कन्याओं को मुख्यमंत्री योजनाओं के अंतरगत लाब मिल सके इसी देश को लेकर खरगोन जीले में हेला मुस्लिम समाज दौरा प्रतिवर्शानुसार इस वर्श भी सामुईक इस जते माई शादी का आयजित की गई जिसमें बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए सम्मेलन आयुजित करने के लिए सर्व सम्मती से कमेटी बनाई गई जिसमें सदर चांद खान नायप्त सदर मुन्ना भाई और महबूप खान सेकेटरी फारुक हुसेन इम्रान खान को बनाया गया साथ ही कमेटी के अन्य प्रदादी कारियों और सदस्यों को चुना गया समाज के महभूब इमरान खान ने बताया कि 23 फरवरी 2020 को अंजुमन मेदान पर इस्तेमा शादी आयोजिन की जाएगी कमेटी के अलावा समाज के सभी लोगों का सयोग होगा सदर चुनने के बाद समाज द्वारा सदर चान खान और कमेटी के जितने भी मेंबर प्रतिन्दी चुने गए उनका पूस्व वर्षा कर स्वागत किया गया खरगों से अजे तिवारी की रिपोर्ट जो है कि आयोजन करेगे जिसमें सदर जनाप चंदो सदर साब को चिना गया इसके अलावा जो है सरपरस्त में साकिर भाई आजी याकूब साब आपी तीनों चावा हावी जो हमारी विराज्री के इनको दखित खया गया है अज़ा यह सम्मेलन का क्या इसके बीचा आपकी क्या सोच है जो हमारी विराज्री की घरीब सज्ण्याओं को जो है लाब पोचाते हुए मुक्तेमंति का लाब पोचाते हुए उनका नीका जो है फिजिल खर्ची से बचागा है पर अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे तुछी कमेटी है जो कमेटी है हर साल बदली जाएगी खदर को जो हर वर से बदला जाएगा जो सभी को इसका जो आउसर दिया परदान के जाएगा कि वो आयूजन करें क्या नाम है आपका मेरा नाम मुम्मत इम्रान का 2020-2021 का जो सम्मिलन रहेगा इस्तमाई शादी रहेगी उसमें जैसे कि अपने यह कहा है सम्मिलन के एक माँ पाद हिसाब दे करके वो बादी रहेगा अब आने वाले साल के लिए जो इस्तमाई शादी का जो एजन्डा जाएगा वो हाफी जो की साइन साइन से जाएगा जो पूरी समाज को माननी करना होगा तो आपको मन्जूर है कि अपके अच्छी मोपत है और इसी होना भी चाहिए उसका कारण यह है कि अभी अपने बीच हाफी जो बेठें हैं तो उनका खुल मिला करके वो अपनों को जो भी शेशला दे वो अपनों को मानने करना चाहिए विरादरी के लिए होगा एक के लिए नहीं होगा बलके विरादरी के हर इंसान के लिए होगा और जो इसके खिलाब करेगा पुरी विरादरी उसके लिए जो है उसको कारभवाई करने पर तेयार रहीगा सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले